हेलो एवरीवन, तो आज है एलेवेंथ ऑफ दिसंबर और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। यानी कि the Hindu editorial में आने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट वोकैब्स होते हैं उसे कवर कराया जाता है। तो सेशन अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आपको सेशन का पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। बढ़ते हैं देख सेशन की तरफ, देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड क्या रहने वाला है। फर्स्ट वर्ड की बात करें तो फर्स्ट वर्ड है ब्रीच। ब्रीच यहाँ पे वर्ब है। तो देखिए सबसे पहले हम वर्ड देखेंगे कि ये वर्ड कौन सा है और उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच, ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, क्योंकि डायरेक्टली बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच को आइडेंटिफाई करना। तो आप ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि कैसे पहचानना है। वर्ड के साथ साथ हम आपको बताते चलेंगे जहाँ भी सफिक्स वाला वर्ड आएगा, ठीक है। तो इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग हो जाएगा to not keep to an agreement और not keep a promise. जैसे मान लीजिए कि बहुत बार होता है कि अगर आप किसी बड़े कंपनी में काम करने जाएंगे तो वहाँ पे एग्रीमेंट साइन होता है, या किसी काम के लिए एक एग्रीमेंट बनता है कि आपको इतने साल तक यहाँ काम करना होगा, या फिर कोई प्रॉमिस जिसे लोग क्या कर रहा है उसको नहीं रखता हो, प्रॉमिस तोड़ देता हो, वादा किया हुआ या फिर एग्रीमेंट जो हो, तो उसको ब्रीच बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे? ब्रीच बोलेंगे। जो तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? उल्लंघन। यानी कि ऐसा पर्सन जो क्या कर रहा है, वादा तोड़ दे रहा है या फिर जो एग्रीमेंट है उसको तोड़ दे रहा है, तो उसको उल्लंघन बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे? उल्लंघन बोलेंगे। अगर इसके सिनोनिम्स की बात करें तो ब्रेक, रप्चर, वायलेट, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो आप देखिए रिलेवेंट यहाँ पे पिक्चर भी देख सकते हैं कि मतलब कोई चीज़ जो टूट जाना, ठीक है, जैसे कि वादा हो गया या फिर कोई एग्रीमेंट हो गया, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे? ब्रीच बोलेंगे। तो इस तरह आपको पिक्चर के थ्रू भी वर्ड को समझाने का कोशिश करते हैं ताकि आपको वर्ड ईजिली याद हो जाए, ठीक है। और देखिए इसके अलावा भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो काफ़ी इंटेलिजेंट हैं, तो उनको इन्फॉर्मेशन पता होता है वर्ड से रिलेटेड। सपोज इससे इसके एक्स्ट्रा आपको कोई इसका सिनोनिम्स पता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, इससे आपको बेनिफिट होगा, ठीक है। तो लिखना ज़रूर शुरू कर दिए जो भी अगर आपको एक्स्ट्रा नॉलेज है किसी भी वर्ड से रिलेटेड, या फिर अगर आप उसे सेंटेंस बनाते हैं तो वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है इंडोर्स। इंडोर्स यहाँ पे एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to say publicly that you support a person statement और कोर्स ऑफ एक्शन। तो इंडोर्स मतलब होता है कि आप मतलब पब्लिकली अनाउंस कर रहे हैं कि हाँ मैं इस पर्सन के साथ खड़ा हूँ, मैं इसका सपोर्ट कर रहा हूँ, या फिर कोई ऐसा स्टेटमेंट या फिर कोर्स ऑफ एक्शन है जिसका आप सपोर्ट कर रहे हैं, तो उसको इंडोर्स बोलेंगे, यानी कि समर्थन करना। इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? समर्थन करना। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो सपोर्ट, बैक, अप्रूव, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो कोई भी ऐसा, कोई मान लीजिए कि कोई एक नया नियम आ गया और आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं तो उसको इंडोर्स बोल सकते हैं। क्या बोलेंगे? इंडोर्स बोलेंगे। तो इंडोर्स यहाँ पे वर्ब हो गया। साथ में एक बार रिपीट करते चलेंगे ताकि आपको फील है कि आप ऑफलाइन क्लास में बैठे हुए हैं। और जो भी वर्ड आपके लिए नया है, अगर लगता है कि हाँ इसे हमें नोट करना चाहिए तो ज़रूर पेन पेपर साथ में रखिए और उसे नोट कीजिए।
तो इंडोर्स यहाँ पे वर्ब हो गया जिसका मीनिंग होता है समर्थन करना, सपोर्ट, बैक या फिर अप्रूव इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है रिमिट। रिमिट यहाँ पे एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the area of activity over which particular person और ग्रुप हैज़ अथॉरिटी, कंट्रोल और इन्फ्लुएंस। मतलब किसी एरिया का क्रियाकलाप जिस पे किसी एक खास पर्सन या किसी खास संस्था या कोई ग्रुप हो जिसका कंट्रोल हो, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, रेमिट बोलेंगे, यानी कि कम करना इसका हिंदी में नहीं हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो डेफर, फॉरगिव या फिर एबेट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको रिमिट वर्ड समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है रिटेन। रिटेन यहाँ पे एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू कीप समथिंग, यानी किसी चीज़ को रखना। जैसे मान लीजिए कि आपको कोई चीज़ दे दिया गया तो आप उसको संभाल कर रखना है तो उसको रिटेन बोलेंगे, यानी कि बनाए रखना। या फिर मान लीजिए कि आपका किसी के साथ अच्छा रिलेशन है तो उसको कायम रखना, तो रिटेन मतलब बनाए रखना या कायम रखना हो सकता है। सिनोनिम्स की बात करें तो कीप, होल्ड, मेंटेन, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड रिटेन है जो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू कीप समथिंग, यानी किसी चीज़ को बनाए रखना, कायम रखना। कीप, होल्ड, मेंटेन इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। फिफ्थ वर्ड की बात करें तो फिफ्थ वर्ड है हाल्ट। <clears throat> देखिए जब आप ट्रेन से ट्रेवल करते होंगे तो बहुत जगह आपको हाल्ट वर्ड देखने को मिलता होगा। जैसे मान लीजिए कि कोई जगह है, उसका नाम लिखा होगा कि ये हाल्ट, ठीक है। तो हाल्ट का बात करें तो हाल्ट यहाँ पे एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू स्टॉप, यानी कि ठहरना। तो जो छोटी छोटी जो लोकल ट्रेनें होती है वो क्या करती है, वहाँ पे कुछ टाइम के लिए रुकती है, ठहरती है। तो हाल्ट मतलब टू स्टॉप, यानी कि रोकना हो जाएगा, ठहरना हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो मोशनलेस, स्टॉप, डिले, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या हो गया, हाल्ट जो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू स्टॉप या रोकना, और सिनोनिम्स की बात करें तो मोशनलेस, स्टॉप या फिर डिले हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं होमवर्क का। तो होमवर्क में हम आपको डेली यही बोलते हैं कि जो भी वर्ड आप सीख रहे हैं इसे सेंटेंस बनाइए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए। तो काफ़ी सिंसियर स्टूडेंट हैं जो ऐसा करते हैं, तो आप भी अगर आप अपने गोल को लेके फोकस्ड हैं, डिटरमाइंड हैं, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में वर्ड से सेंटेंस बनाइए और कमेंट कीजिए। तो जो भी वर्ड आप सीख रहे हैं उसे कोशिश कीजिए, ज़रूरी नहीं है कि पूरा बन जाएगा, कुछ बनेगा कुछ नहीं भी बनेगा, तो धीरे धीरे बनाने का कोशिश कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है रिवोल्ट। रिवोल्ट यहाँ पे एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a protest against authority specially that of a government often involving violence, यानी कि किसी के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर देना, ठीक है, चाहे वो गवर्नमेंट हो, अथॉरिटी हो, और वो कैसा हो, वायलेंस हो, यानी कि हिंसात्मक हो, तो उसको रिवोल्ट बोलते हैं। जैसे आप हिस्ट्री पढ़े होंगे तो बहुत सारे रिवोल्ट आपको पढ़ने को मिले होंगे। तो रिवोल्ट मतलब होता है विद्रोह, ठीक है, किसी के अगेंस्ट खड़ा हो जाना, उसके खिलाफ खड़ा हो जाना, उसको रिवोल्ट बोलते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो रिवेलियन, रिपेल, अपराइज, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे।
तो वर्ड क्या हो गया, रिवोल्ट जो एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है विद्रोह, और सिनोनिम्स की बात करें तो रिबेलियन, रिपेल या फिर अपराइज हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है एड। एड यहाँ पे एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a person who helps another person specially a politician in their job, यानी कि कोई ऐसा पर्सन जो दूसरों की सहायता कर रहा हो, स्पेशली कोई एक पॉलिटिशियन हो जो नेता हो, अपने जॉब में, उसके जॉब में क्या कर रहा हो कि हेल्प कर रहा हो, तो उसको एड बोलते हैं, यानी कि सहायक बोल सकते हैं। बहुत बार पॉलिटिशियन होते हैं क्या करते हैं, जो छोटे फैमिली से बिलोंग करते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं तो उनको कहीं ना कहीं सेटल करा देते हैं, तो उनको ऐड बोलेंगे, यानी कि जो हेल्प कर रहे हैं दूसरों को जॉब के लिए। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है, असिस्टेंट हो सकता है, हेल्पर हो सकता है, डेप्यूटी हो सकता है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या हो गया, ऐड हो गया जो एक नाउन है, तो एक बार साथ में रिपीट किए जिसका मीनिंग सहायक होता है। सिनोनिम्स की बात करें तो असिस्टेंट, हेल्पर, डेप्यूटी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है फैक्शन। देखिए लास्ट में यहाँ पे आई ओ एन आया है, तो अब थोड़ा सा सफिक्स वगैरह की बात कर लेते हैं। तो आई ओ एन यहाँ पे एक नाउन सफिक्स है। आई ओ एन क्या है, एक नाउन सफिक्स है। तो अगर वर्ड के लास्ट में कहीं भी आपको आई ओ एन दिखे तो उसे आप नाउन कंसिडर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे फैक्शन एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है opposition, disagreement etcetera that exist between a small group of people within an organisation और पॉलिटिकल पार्टी, यानी कि ओपोजिशन, ठीक है, या फिर डिसएग्रीमेंट होना जो एग्जिस्ट कर रही है दो स्मॉल ग्रुप के बीच में, या पीपल के बीच में, या फिर पॉलिटिकल पार्टी के बीच में, तो उसको फैक्शन बोलते हैं, यानी कि गुट। तो गुट इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो सेक्ट, ब्लॉक, डिसेंशन, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप पिक्चर में देख सकते हैं यहाँ पे दो अलग अलग गुट है, ठीक है, क्या है, दो अलग अलग गुट है। तो फैक्शन क्या हो गया, एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है गुट। सिनोनिम्स की बात करें तो सेक्ट, ब्लॉक या फिर डिसेंशन हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है स्लीज। स्लीज यहाँ पे एक नाउन है, तो स्लीज यहाँ पे क्या हो गया, एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है डिसऑनेस्ट और immoral behaviour specially by politician और बिजनेस पीपल, यानी कि कोई ऐसा मतलब पर्सन जिसका बिहेवियर क्या हो, डिसऑनेस्ट हो, बेईमानी वाला हो, इमोरल बिहेवियर हो, यानी कि अनैतिक बिहेवियर हो, स्पेशली बाय पॉलिटिशियन और बिजनेस पीपल। स्पेशली उनके लिए यहाँ पे बात किया जा रहा है जो पॉलिटिशियन होते हैं। तो अक्सर तो आप जानते ही हैं कि जो नेता होते हैं घुसखोर होते हैं, उनका इरादा सही नहीं होता है, झूठे झूठे वादे करते हैं, लोगों से वोट लेने के बाद फिर वो अपना शकल तक नहीं दिखाते हैं। तो स्लीज मतलब क्या हो गया कि जो बेईमान लोग हैं, ठीक है, मैल इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो चीपनेस, डर्ट या फिर स्कम हो जाएगा। तो I hope sleaze समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है इन्वोक। इन्वोक यहाँ पे एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू मेंशन और use a law, rule etcetera as a reason for doing something. अगर आप कुछ काम कर रहे हैं तो देखिए, कोई भी काम करने से पहले उसका रूल, नियम वगैरह पता कर लेना चाहिए, ठीक है। तो इन्वोक मतलब होता है कि मेंशन कर देना, कोई भी नियम या कानून है, कोई As a reason for doing something, कुछ करने के पीछे जो रीजन है उसके लिए। तो इन्वोक मतलब प्रार्थना करना हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो कंज्योर, समन, इंट्रेट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope invoke समझ गए होंगे। तो इन्वोक को एक बार साथ में रिपीट करते हैं। इन्वोक एक वर्ब हो गया जिसका मीनिंग क्या होता है, कंज्यूर, प्रार्थना करना, कंज्यूर, समन या फिर इंट्रीट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching. जय हिंद।